Hello everyone, easy physics by N K channel पर आपका एक बार फिर स्वागत है। आज का जो अपना टॉपिक है वो है कि आपके पास कोई एक विद्युत द्विध्रुव इलेक्ट्रिक डाइपोल दिया गया है। तो विद्युत द्विध्रुव के कारण उसका जो निरक्ष होगा उसके ऊपर किसी बिंदु पर अपने को विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले इसके लिए अपने को एक डायग्राम बनाना होगा। मान लीजिए ये आपने यहाँ पर एक कोई माइनस क्यू चार्ज ले रखा है और इस माइनस क्यू चार्ज से अल्प दूरी पर, बहुत थोड़ी सी दूरी पर, पर अपने को डायग्राम में थोड़ी ज़्यादा दूरी दिखानी पड़ेगी, एक प्लस क्यू आवेश रखा हुआ है और इन दोनों आवेशों के जो बीच की दूरी है वो आपकी टू ए है। तो इसको अपन लिखेंगे, ये आपके इन दोनों के बीच की दूरी है वो टू ए है और इसका जो केंद्र बिंदु है, इसका जो मध्य बिंदु है, इसे अपन ओ से लिख देते हैं। अब आपको पता है कि इसका निरक्ष किधर होगा। इसका निरक्ष होगा वो जो इसके अक्ष के लंबवत और मध्य बिंदु से जाने वाली जो रेखा होगी उसे अपन निरक्ष कहेंगे। तो ये आपको कोई एक इसका निरक्ष दे रखा है। इस निरक्ष के ऊपर आपको कोई एक पॉइंट लेना है और उस पॉइंट के ऊपर आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। तो सबसे पहले मुझे बताएं कि इस आवेश को मैं कह देता हूं ए चार्ज और इसका नाम लिख देता हूं मैं बी आवेश। तो ए से ओ की दूरी कितनी बन गई, ये दूरी तो ए हो गई। ओ से बी की दूरी कितनी बन गई, ये दूरी भी आपके पास ए हो गई। अब ये रेखा तो बहुत लंबी है, ये तो अनंत तक जा रही है, तो कहां पर आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। निरक्ष आपने निर्धारित कर लिया, पर इसके मूल बिंदु ओ से एक दूरी भी आपको निर्धारित करनी है। तो मैं ये कह देता हूं कि मान लीजिए आर दूरी के ऊपर जाके यहाँ पे आपके पास कोई एक पॉइंट P है, इस P point के ऊपर आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। अच्छा, माइनस क्यू आवेश जो है उसके ऊपर इस पॉइंट के लिए विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता की दिशा होगी वो कैसे निर्धारित करेंगे। तो आप लोग जानते हैं कि इसकी वजह से विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होगी माइनस आवेश के कारण वो अंदर की तरफ होती है। तो यहां पर मैं लिख देता हूं ई माइनस वेक्टर। ये माइनस का निशान क्या बता रहा है कि ये जो विद्युत क्षेत्र है वो माइनस आवेश की वजह से क्रिएट हो रहा है। इसी प्रकार से यहाँ पर ये जो बी पॉइंट के ऊपर आपके पास प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है, इस प्लस क्यू आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की दिशा किधर होगी, वो भी पॉइंट पी के ऊपर। तो इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र की दिशा होगी वो आपके पास बाहर की तरफ होगी। तो बाहर की तरफ विद्युत क्षेत्र की दिशा दर्शाने के लिए अपन इन दोनों को मिलाते हैं और ये जो लाइन होगी, ये जो बाहर की तरफ दिशा होगी, ये आपके पास विद्युत क्षेत्र की दिशा होगी। यहाँ पे अपन पॉइंट पी लिख देते हैं और इस वाले जो विद्युत क्षेत्र को अपन लिख देते हैं ई प्लस वेक्टर। तो पहले अपन विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के फॉर्मूले के अनुसार माइनस क्यू आवेश के कारण वैल्यू निकाल लें, प्लस क्यू आवेश के कारण वैल्यू निकाल लें और फिर उनका सदिश योग कर दें। अच्छा, एक बात बताएं, ए से पी की दूरी और बी से पी की दूरी, दोनों दूरियाँ क्या हैं? इक्वल हैं। क्यों इक्वल हैं? क्योंकि ये वाली दूरी दोनों में बराबर है और ये जो अभिलंब की दूरी है वो भी उभयनिष्ठ है। जब आधार दोनों का बराबर है, लंब दोनों में उभयनिष्ठ है, तो डेफिनेटली कर्ण भी दोनों में इक्वल होगा। और यदि संभा किसी भी त्रिभुज के दो भुजाएँ अगर इक्वल हैं तो उनके सामने के एंगल भी क्या होंगे? बराबर होंगे। तो इन दोनों कोणों को मैं यहाँ पे थीटा कह देता हूँ। अब ये जो ए बी भुजा आप देख रहे हो, इस ए बी भुजा के समांतर मुझे एक दूसरी यहाँ पे काल्पनिक रेखा लेनी है। जैसे मैं यहाँ पे काल्पनिक रेखा लेऊँगा, मेरे पास दो एंगल बनेंगे, दो विशेष तरीके के एंगल बनेंगे और उन दोनों एंगल्स की वैल्यू अपने को फाइंड आउट करनी है। एक एंगल ये बनेगा और दूसरा एंगल ये बनेगा। तो आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो ये जो थीटा एंगल है वो यहाँ पर Z की शेप में बन रहा है और आप जानते हैं कि Z की शेप में बनने वाले कोण एकांतर कोण कहलाते हैं, जो कि इक्वल होते हैं। इसी प्रकार से ये वाला एंगल और ये ऊपर वाला एंगल, दो समांतर रेखाओं को एक तिरछी रेखा काटती है तो एक ही तरफ बनने वाले कोण है वो संगत कोण कहलाते हैं। तो ये वाला कोण भी आपका थीटा कोण हो गया। अब ये जो E प्लस वेक्टर है और E माइनस वेक्टर है, इन दोनों को घटकों में तोड़ना आना चाहिए, जो कि बेसिक फंडामेंटल है और आप लोगों ने कक्षा 11 में बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। तो ये जो सदिश राशि जिस भुजा के साथ थीटा का एंगल बनाती है वो हमेशा कोस का घटक, और जिस भुजा के साथ इस सदिश राशि के दोनों तरफ की दो ऐसी भुजाएँ ले लीजिए जो आपस में 90 डिग्री का कोण बना रही हों, और उनमें से इस सदिश के साथ जो एंगल दिया हुआ है वो आपका कोस का घटक हो जाएगा। तो ये वैल्यू हो जाएगी E प्लस कॉस थीटा और ये वैल्यू हो जाएगी आपके पास E प्लस साइन थीटा। इसी प्रकार से इस E माइनस को भी तोड़ दें तो ये E माइनस है, इसके दोनों तरफ 90 डिग्री का एंगल बनाने वाली ये दोनों रेखाएँ हैं, इसमें से ये क्षैतिज रेखा के साथ थीटा का कोण बना रहा है, तो यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी E माइनस कॉस थीटा और ये जो नीचे की तरफ लाइन जा रही है ये बना लेगी E minus sine theta. Clear है? अब अपने को बिंदु आवेश के कारण P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए दूरी चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, A से लेके P की दूरी, और इसी प्रकार से B आवेश के कारण यदि तीव्रता निकालनी है तो B से P की दूरी जो कि इक्वल है। तो अपने को यहाँ पे समकोण त्रिभुज ले लेना है। इस समकोण त्रिभुज का आधार कितना है? A है। इसकी लंब दूरी कितनी दे रखी है? R दे रखी है। तो यहाँ से अपन कर्ण की वैल्यू निकाल सकते हैं। कर्ण की वैल्यू कितनी हो जाएगी? आधार का स्क्वायर प्लस लंब के स्क्वायर का वर्गमूल।
और इसी प्रकार से आपके पास इधर की वैल्यू आ जाएगी और ये वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, A square plus R square का अंडर रूट। तो इतना ये जो डायग्राम आपने देखा है, इस डायग्राम को समझना बहुत जरूरी है। अब अपन सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे क्या-क्या आपको दे रखा है, उसके बाद में क्या आपको ज्ञात करना है, और वही प्रमेय का अपना पुराना फंडामेंटल है। उसके बाद में अपन उपपत्ति के पोर्शन पे चलते हैं। तो जो दिया हुआ पोर्शन है उसमें अपने लिखा कि विद्युत द्विध्रुव के दो आवेश माइनस क्यू तथा प्लस क्यू हैं, वो एक दूसरे से टू ए दूरी के ऊपर क्रमशः ए और बी बिंदुओं पर रखे हुए हैं। अब अपने को सिद्ध करना का पोर्शन लिखना है। तो इसके केंद्र ओ से, ये जो केंद्र ओ है इससे आर दूरी पर निरक्ष पर स्थित बिंदु P, ये जो बिंदु P है उस पर विद्युत क्षेत्र का मान ज्ञात करना है। ये दूसरा पॉइंट सिद्ध करने वाला हो जाता है। अब अपन लिखेंगे इसकी उपपत्ति का पोर्शन। तो उपपत्ति के पोर्शन में लिखेंगे ए पर स्थित माइनस क्यू आवेश के कारण P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, और फॉर्मूला क्या कहता है, E बराबर के क्यू अपॉन दूरी का स्क्वायर। तो बिंदु ए पर स्थित माइनस क्यू आवेश के कारण बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E बराबर के क्यू अपॉन दूरी का स्क्वायर। दूरी कितनी है A से लेके P की, ये है under root A square plus R square. तो इसके ऊपर अंडर रूट लगा हुआ है, अपने को फॉर्मूले में स्क्वायर लगाना है, तो यहाँ पे स्क्वायर है वो इस अंडर रूट को कैंसिल आउट कर देगा, तो आपके पास क्या बचेगा, A square plus R square. बात करते हैं अपन इसकी दिशा की, तो इसकी जो दिशा है ध्यान दें, माइनस क्यू आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र होगा उसकी जो दिशा है वो हमेशा अंदर की तरफ होती है। यहाँ पे अपन ने देखो तीर का निशान लगा करके लिखा हुआ है, तो इसकी दिशा क्या हो जाएगी, P से A की तरफ। तो अगर आपने E माइनस के ऊपर वेक्टर लगाया तो आपको यहाँ पे लिखना होगा पी ए दिशा में, और आगे इक्वेशन नंबर एक ले लेना है। अब इसी प्रकार से B पर स्थित प्लस क्यू आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और लिखनी है। तो इसी प्रकार B पर स्थित प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, फॉर्मूला क्या रहेगा, E प्लस वेक्टर, ये प्लस है वो ये प्रदर्शित करता है कि प्लस वाले आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अपन निकाल रहे हैं। फॉर्मूला हो जाएगा के क्यू अपॉन वही दूरी का स्क्वायर, तो इसमें तो A square plus R square के ऊपर अंडर रूट लगा हुआ है, फिर उसका स्क्वायर करेंगे तो अंडर रूट कैंसिल आउट हो जाएगा। और दिशा यहाँ पे कैसा आवेश है, प्लस आवेश है, तो प्लस आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की दिशा बाहर की तरफ होती है, तो ये हो जाएगी बीपी दिशा में।
ठीक है, इक्वेशन नंबर दो। अब आप लोग देखेंगे कि समीकरण नंबर एक और दो को यदि अपन ध्यान से देखें तो आपको एक बात समझ में आती है कि ये K Q upon A square plus R square तो इक्वल है, केवल डायरेक्शन अलग अलग है, केवल दिशाएँ अलग अलग हैं, बाकी परिमाण तो बराबर है। तो परिमाण को बराबर प्रदर्शित करने के लिए अपन क्या करते हैं कि ई माइनस का वेक्टर इसका मोड निकाल लिया और ई प्लस वेक्टर जो है उसका मोड निकाल लिया। तो मोड लगाते ही दिशा है वो गायब हो जाती है, केवल परिमाण बचता है। तो परिमाण दोनों का क्या है, इक्वल है। तो इसे अपन कह देते हैं समीकरण नंबर तीन। अब अपन डायग्राम में जाकर के इसको समझते हैं। तो जब आपने देखा कि ये जो ई प्लस वेक्टर है और ये जो ई माइनस वेक्टर है, दोनों की दिशाएँ तो अलग अलग हैं, लेकिन दोनों के परिमाण क्या हैं, समान हैं। जब दोनों के परिमाण समान हैं और थीटा दोनों में क्या है, इक्वल है, तो अब आप इसके घटकों की चर्चा करें तो इसमें E प्लस साइन थीटा और ये नीचे की तरफ ई माइनस साइन थीटा, तो साइन थीटा की वैल्यू इक्वल है, ई प्लस और ई माइनस की वैल्यू अभी अपन ने इक्वल प्रूफ कर दी, और इन दोनों की दिशाएँ आपको क्या नजर आ रही हैं, विपरीत नजर आ रही हैं। तो अपन यहाँ पे एक बात लिखेंगे, एक नोट लिखेंगे कि ई प्लस साइन थीटा और ई माइनस साइन थीटा परिमाण में बराबर और दिशा में विपरीत होने के कारण एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते हैं, परंतु इनके जो क्षैतिज घटक हैं कौन से, ई प्लस कॉस थीटा और ई माइनस कॉस थीटा, इन दोनों की डायरेक्शन क्या है, एक ही दिशा है। हालाँकि दोनों का परिमाण भी समान है, पर दिशाएँ दोनों की समान होने के कारण क्या हो जाएँगे, ये जुड़ जाएँगे। तो इस बिंदु P पर परिणामी विद्युत क्षेत्र जो होगा वो इन दोनों घटकों के योग के कारण हो जाएगा। और जैसे ही आप इसका योग लिखेंगे तो E प्लस और E माइनस इक्वल है, कॉस थीटा कॉस थीटा भी दोनों में इक्वल है, तो प्लस करते ही यहाँ पे टू लग जाएगा। तो इसकी टोटल वैल्यू आ जाएगी two E plus cos theta, चाहे प्लस कॉस थीटा लिख दो या फिर माइनस कॉस थीटा लिख दो। तो इसको अपन आगे लिखते हैं, एक नोट डालना पड़ेगा बीच में। तो क्या लिखना है कि विद्युत क्षेत्र E प्लस वेक्टर और E माइनस वेक्टर को घटकों में तोड़ने पर, जब इन्हें घटकों में तोड़ा गया तो ऊपर नीचे वाले जो घटक हैं जिसे अपन क्या कहते हैं, ऊर्ध्वाधर घटक कहते हैं, ऊर्ध्वाधर घटक परिमाण में समान एवं दिशा में विपरीत होने के कारण निरस्त हो जाते हैं, जबकि जो क्षैतिज घटक हैं वो समान दिशा में होने के कारण जुड़ जाते हैं। अतः बिंदु P पर परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, अतः बिंदु P पर विद्युत द्विध्रुव के कारण परिणामी विद्युत क्षेत्र कितना आएगा, E वेक्टर बराबर E प्लस का कॉस थीटा और E माइनस कॉस थीटा, दोनों को अपन क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं। और डायरेक्शन किस तरफ है, B आवेश से A आवेश की तरफ, B आवेश से A आवेश की तरफ। अब आप यहाँ पे लिखेंगे चूंकि E प्लस जो मॉड है that is equals to E minus का मॉड, तो आप इन दोनों में से किसी एक को रिप्लेस कर दें तो आपके पास E वेक्टर क्या आ जाएगा, E वेक्टर बराबर मैं प्लस लिख लेता हूं तो टू E plus cos theta. दिशा आपको लिखनी रहेगी साथ में, बी ए दिशा में। अब ई प्लस की जो वैल्यू है अभी जो आपके पास जो आई है उसको लिख लें, तो टू का वैल्यू टू लिखा, के लिखा, क्यू लिखा, बटा में चल रहा है आपके पास क्या, ए स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर, और साथ में क्या आ गया आपके पास, कॉस थीटा आ गया, तो ये आ जाएगा कॉस थीटा। अब बात करते हैं यहाँ पर इसके वेक्टर की। वेक्टर में आप ध्यान दें, आपको ई सदिश लिखना है, और यहाँ पे मैं वेक्टर किसी भी सदिश राशि को लिख सकता हूँ, बट वो ये दर्शाना चाहिए कि उसकी दिशा ई, ई वेक्टर की दिशा के साथ में है। तो आप लोग जानते हैं कि जो पी कैप होता है, यानी विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण जो होता है, उसकी दिशा माइनस आवेश से प्लस आवेश की तरफ होती है। यानी इस डायग्राम में जब आप देखेंगे तो आपके पास परिणामी जो विद्युत क्षेत्र आ रहा है उसकी दिशा तो ये आ रही है। ये दिशा कौन सी है, बी से ए दिशा में आ रहा है, लेकिन आपने माइनस क्यू आवेश इधर रखा है, प्लस क्यू आवेश इधर रखा है, तो पी कैप जो है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की जो दिशा है, पिछले वीडियो में अपन इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं, तो उसकी जो दिशा है वो ए से बी की तरफ आएगी, माइनस आवेश से प्लस आवेश की तरफ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि जो पी कैप है उसकी डायरेक्शन तो ए से बी की तरफ है और इसकी दिशा है वो बी से ए की तरफ है, यानी ई वेक्टर की जो डायरेक्शन है वो पी कैप के अपोजिट डायरेक्शन में है। तो मैं पी कैप को लिख करके, क्योंकि ये तो एकांक सदिश का इसका परिमाण तो एक होगा ना, जो केवल दिशा को बताता है, इसके साथ में जैसे मैं माइनस लगाऊंगा तो इसकी दिशा और ई वेक्टर की दिशा है वो एक दूसरे से संबंधित समान हो जाएगी। तो यहाँ पर ई वेक्टर जब अपन लिखेंगे तो यहाँ पे दिशा बताने के लिए अपने को लिख देना चाहिए माइनस पी कैप। समझ में आ गया, क्योंकि पी कैप की दिशा और ई वेक्टर की दिशा एक दूसरे के विपरीत है, तो दोनों को समान दिशा में बदलने के लिए माइनस लगा दिया। अब आपको यहाँ पे किसकी वैल्यू लिखनी है, कॉस थीटा की वैल्यू लिखनी है। पहले इसको आप सॉल्व कर लो, चूंकि कॉस थीटा, कॉस थीटा बराबर क्या होता है, ये होता है आधार बटा कर्ण। और वो जो फॉर्मूला आपने देखा है, अभी जो डायग्राम आपने देखा है, उसमें आधार कितना है, उसमें आधार ए है, उसमें कर्ण कितना है, कर्ण है under root A square plus R का स्क्वायर। तो ये वैल्यू आप यहाँ पे रख दें, तो इसमें जैसे आप ये वैल्यू रिप्लेस करेंगे तो ई वेक्टर बराबर क्या आएगा, टू लिखा, के लिखा, क्यू लिखा, बटा में क्या चल रहा है आपके पास, चल रहा है A square plus R square, और यहाँ पे आपको लिखना है मल्टीप्लाई में कॉस थीटा की वैल्यू, तो कॉस थीटा में ऊपर क्या चला जाएगा, ए चला जाएगा, और बटा में क्या रह जाएगा, A square plus R square का अंडर रूट, अंडर रूट का मतलब होता है पावर हाफ, एक बटा दो, और यहाँ पे इसकी पावर कितनी है, वन, इस पूरे ब्रैकेट की पावर कितनी है, वन, तो ये सेम संख्या होगी, यानी इसको x मान लें तो ये x into under root x हो गया, तो इसकी पावर कितनी हो जाएगी, इसकी पावर हो जाएगी थ्री बाय टू। क्लियर है, थ्री बाय टू। तो यहाँ पर अपन इसको सेपरेट ना लिख करके इसके साथ ही इंक्लूड कर देते हैं, थोड़ा कम लिखना पड़ेगा। साथ में इसकी दिशा की बात करते हैं तो इसकी दिशा हो जाएगी माइनस पी कैप। अब आप लोग जानते हैं वही फॉर्मूला, पी क्या है, द्विध्रुव आघूर्ण, जो क्या होता है, अकेले आवेश, द्विध्रुव के किसी एक आवेश और उन दोनों के बीच की दूरी, दोनों के बीच की दूरी कितनी लेके चल रहे हैं अपन, टू ए लेके चल रहे हैं। तो टू ए लेंगे तो ये टू और ए और ये क्यू, ये सब मिलकर के तो बन जाएगा पी। इसलिए आपके पास ई वेक्टर में क्या आ जाएगा, ई वेक्टर में आ जाएगा आपके पास, यहाँ तो रहेगा के और इस पूरे की जगह लिख सकते हैं अपन पी, और बटा में आपके पास चल रहा है A square plus R square की पावर थ्री बाय टू, और यहाँ चल रहा है आपके पास माइनस पी कैप। अब वापस आपने पिछले वाले टॉपिक में जो कंसेप्ट लगाया था, चूंकि जो ए है that is very very less than R, इस ए का मान है वो आर की अपेक्षा बहुत छोटा है, तो जब आप इसका स्क्वायर करोगे then A square is very very less than R square, तो ये तो और ज़्यादा छोटा हो जाएगा। और यही कंसेप्ट जब आप आगे अप्लाई करोगे तो आप लिख पाएंगे कि A square plus R square है that is approximate equals to, लगभग इसको बराबर कर सकते हैं किसके, आर स्क्वायर के बराबर लिख सकते हैं। तो इतना जो कंसेप्ट है इसकी जगह अपन क्या लिख सकते हैं, आर स्क्वायर लिख सकते हैं। तो आर का स्क्वायर बटा में इसकी पावर दो है, तो ये स्क्वायर और ये दो तो कैंसिल आउट हो जाएगा। इस पूरे को लिख दिया आपने आर स्क्वायर, तो यहाँ पे आर का स्क्वायर और ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो पावर क्या बचेगी, तो आपके पास वैल्यू बचेगी E vector this is equals to K P upon R का क्यूब, आर का क्यूब। तो आपके पास आगे क्या है, पी कैप है, ये माइनस है, इस माइनस को मैंने यहां लगा दिया। अब आपके पास ये द्विध्रुव आघूर्ण का परिमाण है, ये एकांक सदिश है, और दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास क्या आएगा, पी वेक्टर आ जाएगा। तो इस तरीके से विद्युत द्विध्रुव के निरक्ष के ऊपर जो विद्युत क्षेत्र आता है उसकी तीव्रता आती है minus K P upon R cube. और इसके रिजल्ट्स भी आपको वापस लिखने हैं। तो इसमें ई है that is proportional to one upon R cube, और ई तथा पी की जो दिशा होती है, ई तथा पी की दिशा क्या रहती है, आपने देखा है दोनों की डायरेक्शंस एक दूसरे के विपरीत है। तो ई तथा पी की दिशा विपरीत है। ये दो इसके सारांश अपने सामने निकल करके आते हैं। क्लियर है? अब इसके लिए आप यहाँ पे निरक्ष लिख दें तो और बेटर रहेगा, इससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि ये ई निरक्ष का फॉर्मूला है। अब अपन ई एक्स और ई निरक्ष के फॉर्मूले में आपस में अंतर संबंध देखते हैं और क्या रिजल्ट निकल के आता है। इससे पिछले वीडियो में आपने देखा है कि ई जो एक्स होता है, एक्स के ऊपर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, that is vector is equals to two K P vector upon R cube. और आज क्या आया, ई निरक्ष की वैल्यू क्या आई आपके पास, ई निरक्ष का vector this is equals to minus K P vector upon R cube. तो इसमें मैं एक काम करता हूं, इसका जब मैं इंटर रिलेशन निकालूंगा तो ई वेक्टर लगा देता हूं और यहां लिख देता हूं एक्स। ठीक है भैया, अब मुझे ये जो टू है इस टू को तो मैं यहाँ पे सेम लिख लेता हूं, और K P upon R cube है, ये जो K P upon R cube है इसका माइनस यहाँ से हटा करके इस तरफ ले जा सकता हूं ना, यानी K P vector upon R cube की डायरेक्शन को इसके यहाँ पे माइनस ले जाऊं। ठीक है, तो K P upon R cube की जगह क्या लिख सकता हूं मैं, माइनस ई निरक्ष। तो यहां लिख सकते हैं, इस माइनस को आप यहां लगा दें और माइनस ई निरक्ष, यानी कि एक्स के ऊपर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो निरक्ष की तीव्रता की दोगुनी होती है और दोनों की जो तीव्रताओं की दिशा है वो एक दूसरे के विपरीत होती है। कई बार इस फॉर्मूले के ऊपर डिपेंडेंट सीधा न्यूमेरिकल बहुत आसान सा सवाल पूछ लिया जाता है और बच्चे इन दोनों फॉर्मूलों के अंदर उलझ जाते हैं। तो ऐसा एक अपन सवाल देखते हैं, आपकी बुक में एग्जाम्पल नंबर दे रखा है, पहले उस एग्जाम्पल का दूसरा पार्ट सोल्व करते हैं। पहला पार्ट अपन ने पिछले वीडियो में विद्युत द्विध्रुव के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में सोल्व किया है। तो इस एग्जाम्पल के फर्स्ट पार्ट के बारे में अपन पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। माइनस पाँच कूलाम प्लस पाँच कूलाम का एक डाइपोल है जिनके बीच की दूरी वन सेंटीमीटर है और ये इसका मूल बिंदु मध्य बिंदु है। यहाँ से पहले पार्ट में x के ऊपर इतनी दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पूछ रहा है और आज आपसे पूछ रहा है कि ये मान लीजिए आपके पास वही डाइपोल है, माइनस पाँच माइक्रोकूलाम, ये प्लस पाँच माइक्रोकूलाम, ये इसका मध्य बिंदु O है, इन दोनों के बीच की दूरी आपको दे रखी है वन सेंटीमीटर और ये जो इसका निरक्ष है, इस निरक्ष के ऊपर यहाँ पर आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है और ये जो दूरी आप जो आर ले रहे हैं वो आपको क्वेश्चन में दे रखी है zero point three zero metre. तो अभी जो आपने फॉर्मूला सोल्व किया था कि E vector this is equals to K P vector minus upon R cube निरक्ष वाला, तो इससे आप इसकी वैल्यू निकाल लें। जब आप वैल्यू निकालेंगे तो आप के की वैल्यू तो जानते हैं, नौ इंटू दस की पावर नौ, मात्रक क्या होगा के का, Newton metre square upon coulomb square, ये वैल्यू रखेंगे। अब आपको P चाहिए, P क्या होता है? P होता है सर आवेश इंटू दोनों आवेशों के बीच की दूरी। ये जो टू ए क्या है, ये पूरी दूरी है, तो आवेश को लिखेंगे अपन पाँच, माइक्रो हटाएंगे तो माइनस छः, ये वन सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे तो दस की पावर माइनस दो मीटर हो जाता है। ये आपके पास P की वैल्यू आ जाएगी, ये आपके पास K की वैल्यू है, और R की वैल्यू आपको इस क्वेश्चन के अंदर दे रखी है। कितनी दे रखी है? R बराबर zero point three zero metre, तो इसको भी आप यहाँ पे R की वैल्यू लिख लें। तो तीनों वैल्यूज को जब आप रिप्लेस करेंगे तो आपके पास ई निरक्ष की वैल्यू आ जाएगी। तो इस सवाल को सॉल्व करके और अपना जो आंसर है वो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। इसी टॉपिक के ऊपर डिपेंडेंट और कई सवाल आपके बुक में दे रखे हैं, प्लीज़ आप उनको सॉल्व करें, और अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो हमें कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर दें। Thank you, धन्यवाद।